अररता थी करी शकासे अने स्थ्रेस्ट निर्णेयों लई शकासे ए पछीनी स्लाइड छे तमारा स्क्रीन पर भारत क्या छे आपने तो चर्चा करी के IFRS सू छे वर्ल्ड मा स्थिती सू छे US मा स्थिती उचे आपडा मांटे महत उनू छे के भारत आपने क्या छी ये India has announced a plan to adopt IFRS as not an international, not for international, but I for Indian as Indian financial reporting standards for which of the companies, for listed companies to be implemented in three phases समय ना त्रण तबक काओनी अंदर आपने listing companies माटे आ IFRS standards के जे हवे समझीये छिये त्यारे international financial reporting standards नहीं पण हवे आपड़े उडखीशो एने Indian financial reporting standards एने आपड़े समय ना त्रण तबक काओनी अंदर आपड़ा दिशनी अंदर लागू पड़वा आपड़े जही रहा छीए अने आ त्रण तबक काओ काया छे कौने लागू पड़े छे अने इस सरु थवानों समाई कायो छे ए पण आपड़े आगणनी स्लाइड मा जुए छे पण एक चार बेजार अग्यार दी आपड़े एना अमलनी शारुवात करी रहा छीए important questions to be answered कोई पन धन्दा किया इकम है जरे IFRS standard उपर जवानों होई तो आप रस्टनों पूछ पोता ना धन्दा किया इकम माटे पूछवा अने जवाब मेड़वा जरूरी छे के जेदी आ shifting अथवा adoption अथवा conversion यहनों बहुच सरु थाधी थाई शके अने तमारा कर्मचारियो ए माटे मानसिगरते तयार होई तमारी पासे जे accounting software होई एपन IFRS standard ने match करतू होई एवू बने अने तमारा stakeholders पाण ए standard ने उप्योग करवा माटे मानसिगरते सज्य होई तो यहा प्रास्णों छे why is the transition of IFRS so important केम जरूरी छे अगर चर्चे आपने पूरी करी छे second one is your organization prepared for the transition to IFRS तमारू दंदा क्या इकम आये सुपर थी IFRS पर जवा माटे ट्रांसफर थावा माटे शुँ तयार छे third question some questions to consider when planning your transition to IFRS यहने असर करे ते वा किटला प्रस्टों पर तमारे जानवा जुए के कर्मचार्यों नी मानसिगता चे यह माटे खर्च किटलों आउसे यह माटे किटलों समय लाख से माटे किटला manpower नी जरूर पर से manpower ने के वा पर करने ट्रेनिंग आपी पर से ट्रेनिंग कई कंपनी आत्वा कई इंस्टीट द्वारा मेडवा माँ आउसे आ बदी वी गतोन तमारे प्रस्टों दरीके यहना जवाबों तमारी पासे रेडी होवा जुए यह पचित तमारे योग्य निरिणली ने चौकस फेज दी अंदर IFRS standard उपर तमारे shift था हूँ जुए तो यह smooth shifting बनी देशे Is your IT infrastructure up to the task? IFRS ने में थायवू तमारू IT infrastructure छे न होई तो यहने procure करवा माटे तमारा कर्माचारियो यह सरता थिया उपयोग करिशके माटे पूर्ती ट्रेडिंग आपवा माटे ने तमारे पहला व्यावस्था करवी जुए Last part, does your organization have the right people in place? तमारा जे कर्माचारियो छे अधिकारियो छे चार्टर्ड अचाटर्ड छे फाइन्सियल मैनेजर्स छे ए योग्यमानसिक्ता धरावे छे खरा तो आएक mindset नो प्रस्ण छे एमनो mindset पॉन आए फरे स्टांडर ने अपनावा माटे नो होव जुए एना अधिकारियो छे एना होव जुए निवपयोगिताने समत्ता होव जुए तोज ए सरर्ड ताथी आप परिस्तिती अत्वार ने ट्रांस्पर, एड़ोप्शन, कन्वर्जन्स ए सरर्ड ताथी स्विकार्शे अने धन्दा की एकम्मा बाउच स्मूदली बाउच सरर्ड जी मुखवाना पाण आपड़ा जे इंडियन एकाउंटिंग स्टांडर्स जे जे आपड़ा आएसक आई एसक ये ची एमा जरूरी फेरफार आपड़े लावाना ची एट आपड़े कन्वर्जन्स करवाना ची एड़ोप्शन नधी जेवा आएफरेस चे बद्दा आपड सरड बने आपड़े बहुँ सरड ता थी आज चेंज तरफ जे रहा ची तो अड़ोप्शन कोने के वाई आने कन्वर्जन्स कोने के वाई पेला ये बे अड़ोप्शन वोड में फुल-fledged use of IFRS as issued by the ISB by the Indian Public Companies पने ये आपड़े करवाना ना थी तो कन्वर्जन्स कोने के व सरड बने what are the advantages of converting with IFRS improves investors confidence across the world with transparency and comparability comparability एटले कंपर करिश काई वाने transparent तमारी पासे reports होई तो ए तमारा investors नो विश्वास प्राप्त कर्षे that will improve inter-unit, inter-firm, inter-industry comparison पन शक्या बनाऊशे group consolidation एक कंपनी भी जामा भेगी थी जाए तमे जने सायो जनके समावेश कोचो अतमा acquisition and merger कोचो ए पन बहुच सरड ताथी करी शकाई made easy with same standard of all companies in group wherever located कोई पन देश नी अंदर एफ धन्दा की एकम होई पन एनू जो merger होई तो एकज प्रकार ना सिद्धान तो दी जो इसा वो तैयार करवा मावे होई तो एनू merger ना acquisition सरड ताथी करी शकाई से acceptability of financial statements across all stock exchanges भारत नी एवी सोथी वधारे कमपनी होचे के जमने पोताना नाना की सादनों बीजा देशो ना stock exchange मा लिस्टिंग कराय होचे which facilitates entry of any Indian company to any stock exchange across the globe कोई पन भारतिय कमपनी विष्वना कोई पन stock exchange नी अंदर पोताना शेर नू लिस्टिंग सरड ताधी करावी शक्षे आयमना माटे एक विदेशी चलान मेडवा माटे एक आवधारानी तक प्राप्त कर्षे how difficult is it to converge Indian accounting standards with IFRS it will not be difficult because we have always been following good standards of accounting आपड़ुजे Indian accounting standards चे इतला बदा हेल्दी चे क्या आपड़े बहु नाना चेंज करिये तो आपड़े स्यार ताधी IFRS पर कंवर्द थाई शक्यम जिये क्या आपड़े क्या आपड़े हल्दी प्रेक्टिस अमल मा मुक्की रहा चिये credit goods goes to the Chartered Accountant Institute as well as the IAS however every corporate has to take the necessary steps to in understanding the new standards training its staff and paving a smooth transition the management at the top level should take interest in this regard management पन आप्रकारना चेंजनी अंदर बहु रसले वो जरूरी छे are IFRS and the revised Indian accounting standards are same or not no they are not the same India wants to converge with IFRS not adopt and not adopt IFRS and there are some differences between IFRS and the revised IAS for example the terminologies are different as against the Indian accounting standards जो terminology मा शूचेंचे मैं पाच्छनी स्लाइड मा बतायू छे Indian accounting standards प्रमाने आपने balance sheet कहिये छे तो IFRS मा एच statement ने statement of financial position केवा छे statement of profit and loss account जे आपने IS मा कहिये छे ना बदले हवे ने केवा से अत्वा ये statement उडखा छे statement of comprehensive income तरीके what are the major differences between existing Indian standards and IFRS के तलाख उदारन अप्वानों में या प्रहतना करयो छे the major difference lies in fair value of accounting also some new concepts and models have been introduced for example acquisition method in lieu of purchase method in business combinations तमें सही जनन समावेशना जैसा बोट सिखी रहा छो अथवा शिख्या आसे तमें के जे वरतमान नी अंदर accounting standard 14 प्रमाने आपने तायार करवा जरूरी छे एनी अंदर पांच सिद्धान तो आपया छे तो शरतो आपी छे जो पांचे शरतो नूँ पालन थतु होई तो अमुक रिते अथो अमुक बैधर नो उप्योकरे इसा भूनी नोंद करवा मावे और एमाना एक केक करता वधर शरत नो भंग थतो होई तो जुद्र तयानू इसा भी छोपणा ओनी अंदर एनी नोंद करवा मावे तो आजे बे ओप्शन्स चे एपन हवे निकडी जवाना चे बद्धा एफ फरजरी ते एकच सिद्धान त चालू रेवने नथी फॉर एक्जांबल जुओ तयां के उजे दिलीफो मैथड एज बिन रिमूड इन अकाउंटिंग आफ इन्वेंटरीज इन्वेंटरीज एटले स्टॉक ना मुल्यांकन माटे निलीफो बद्धती हवे उपयोगी रेहवानी नथी ए सिवाई नी एक पद्धती नोज आपने उपयोग करी शकी सूँ बहुझ महत्वनों आ पाड छे एंप्लोई स्टॉक ओफ्शन प्लान जे इसोप तरीके उड़काई जे तो पहला तमने इसोप नी चर्चा करू के इसोप कोने क्यावाई तमे कर्मचारी पासे थी जे कामनी अथवा जे कार्य दक्षतानी अप्रेक्षा राखवा माब उती होई इना करताई वधर सारू काम करे तो ये कर्मचारी ने प्रोचसहन माटे एन्ने बोनस आपफामावे छे आव्यों बेमस नाना की चाहिं पॉरूप मापन आपन पजार मावर उजे होई येना करता ओछी किम्मत कर्मचारी ने आपे कजेर ही कर्मचारी अमुक समय ना लौक इन पिरियर पछी जो आ शेर बजार मा वेचे तो ये market price उपर वेची सके और इस्सी प्राइस ने market price वचे ना तभावाती कर्मचारी ने capital gain पन बड़ी शके अने कर्मचारी आ कंपणी नो मालिक छे एवी भावना पड़े नामा जागरूत थाई इले एक करता वधरे परपस थी आवा कर्मचारी ने कंपणी पोता ना शेर बजार भाव करता ओची किम्मत आपे छे इस कीम ने कहवाई ची इसोप Employee Stock Option Plan अत्यार भरतमान में इवी परिसिती चे मानों के उधारन आपू के TCS कंपणी चे आ TCS कंपणी ना शेर नी face value एनी मुढ किम्मत एक रूपियो चे अने आ शेर नी बजार किम्मत मानों के एक जार रूपिया चे कंपणी पोताना एक कर्मचारी ने एक जार शेर आपवा जही रही चे अने कंपणी नकी करे चे के आ शेर बस्सो एक रूपिया ना भावे शेर ओल्डर ने आपवा तो एक रूपियों नी मुढ किम्मत 200 रूपिया प्रेमियम कर्माचारी ने 1000 शेर 201 रूपिया ना भावे अपफ़ा मा आउशे अमुग समय नो लौकिन पिरेड होई मानो के त्रण वरस नो तो त्रण वरस उधी कर्माचारी या शेर बजार मा वेची शके नहीं ट्रांसपर करी शके नहीं पाण आजे जो आ शेर नो बजयार भाव 1,000 रूपीया होई तो करमचारी ने एक जार रूपीया ना बजयार भाव वाड़ा शेर 201 रूपीया मा मड़े छे शेर स데 इताज़्ट रूपीया नो लगवग फाइदह उताई चे इवा एक हजार शेर मड़े छे पण वर्तमान नी अंदर कंपनी ज्यारे आई सोब अथवा ओप्षन कर्मचारी ने आपे छे त्यारे पोताना इसावी चौपडा मा ज्यारे नोंद करे छे त्यारे एक रुपिया लेखेनी रकम कंपनी पोतानी शेर बूढी बूडीमा उमेर से 200 रुपिया जामिनगिरी प्रीमियम खाते जमा कर्शे अने 211 रुपिया प्रमणे एक जार शेर माटे कर्मचारी ने बोनस आपीऊ एम करिने पोताना ननु खाता मा एनि नोंद कर्शे आवर्तम प्रवर्तमान बज्यार भाव जे होई एक किम्मत पोताना इसा भी चौपड़ाओं मा नोंद करवानी रेशे एना कारणे जामिन गिरी प्रिम्यम मा पन फेर फारता शे औने ननुखाता उपर पने फेर फारता शे के जे अंतिम स्वरूपे दंदाना प्राफिट उपर असर क आपार शे तो जो तमारा स्क्रीन पर, the difference between the market price and the issue price to be mentioned at profit and loss account, तिया बता वनु रेशे वे, areas of differences, घणाबदा differences चे, यां खाली ए concept अप पानो प्रायतन करो चे, conceptual differences चे, differences due to legal and regulatory environment नी अंदर वातावरान मा परियावरान नी अंदर के लागख चेंजी जरूरी चे, differences due to level of preparedness अनी यारी मा केटलाग फिरफार होचे and difference is due to removal of alternatives जे लीफो कोई लीफो बद दियावे अमल मा आउशे नही अत्वा accounting standard 14 नी बाद करी तो है मा एना पण कारणे केटलाग difference is उभाद है आजे What are the likely cost of converting to IFRS? The cost would be determined largely by the size and the nature of the respective company दन्दा की एकमनू कद कईू छे आर्थिक कद केवाए ने किटला transactions छे किटला रुपिया ना छे अने आ transactions ना साथे किवा प्रकार ना transactions छे जे उत्पदक छे service provider छे multinational corporations छे shopping mall छे के कोई trust छे किवा प्रकार नू एकम छे एना आधारे किवा प्रकार ना अथवा किटलो खर्च थाशे इना की करिशे का एने size के वाई अने nature of respective company के वाई the initial cost to identify and quantify the difference says between Indian Gap and IFRS related with the staff training and implementing IT support it less accounting software NAKY IT support could be significant that will decide the cost of convergence to IFRS what are the different phases of convergence for companies in India as per the notification of the ministry of corporate affairs convergence of Indian accounting standards with IFRS will take place in three phases phase one tamara screen पर छे opening balance sheet will be prepared on 1st April 2011 पहलो भाग एनो अमल एक चार भेजार अग्जियार थी ठही रहे हो छे एक कौने लागू पड़ से माटे के वाई coverage एनू कारेक्षेत्र के कौने लागू पड़ से companies which are part of NSC 50 Nifty के वाईने companies which are part of BSC Sansex 30 एट ले निफ्टी मां जे पच्चास कंपनियों छे थे BSC Sansex मिन अंदर जे 30 companies जे छे एमने आ लागू पड़ से उपरान companies whose shares or other securities are listed on a stock exchange outside India भारत नी बाहर ना stock exchange मां जे कंपनी होई पोता ना नाना किये सदर्न नी नोंदड़ी करावी होई एमने पड एक चार बहेजार अग्यार नो पहलो फेज लागू पड़ से अने एमने एक चार बहेजार अग्यार थी पोता ना हिसाबो IFRS standard प्रमानेत यार करवाना रेशे अने फाइनली, companies whether listed or not नोंद़ायली होई के ना होई having a net worth of more than Indian rupees 1000 crore 1000 crore करता बदारे net worth होई एभी कंपनियों ने आ चार पाट नी अंदर आउती कंपनियों माटे एक चार बहेजार अग्यार थी IFRS नो अमल करवो फरज जियाच्चे phase 2 लागू पडशे एक चार बहेजार थी पन कौने लागू पडशे companies not covered in phase 1 and having net worth exceeding Indian rupees by 500 crores 500 crore करता जैनू भारतिय चलाण मी अंदर net worth वदारे होई एभी कंपनियों आये फारेस नो अमल पहली अपरिल बेहजार थी फरज याद पने करवानो रह्षे अने थर्ड पार्ट नी अंदर phase 3 तमारा स्क्रीन पर जैनू अमल शरू दावानो छे 1st April 2014 थी कौने लागू पडशे listed companies not covered in the earlier 2 phases एटले phase 1 अने phase 2 माँ जे कंपनियों ने आँ अमल थरू